नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मेरा नाम जोबेका लियाकत है हम मा गंगा की गोद में है और इस वक्त हमारे साथ काशी का लाडला हीराबा का लाडला देश के वड़ा प्रधान प्रधान मंत्री नरेंड रदामुदर गास मोदी जी बहुत-बहुत के लिए इतने महत्वपुण क्यों है कि अगर शर्ण मंत्री बन तardearm में तो वह पहली चीज क्या होगी जो आप आप इतना बड़ा क्वेश्चन वार क्यों लगा रही हो मा गज्या के किडारे पर खड़ी हो पुरा देश आप घूंकर क्या ही हो देश में आप लोगों से मिली हो आपने देखा है यह चुनाव मोदी नहीं लड़ रहा है यह चुनाव 140 करोर देशवा से लड़ रहे हैं और जो मनोभाव लोगों के देखे हैं मेरा बहुत लंबा अनुभव है चुनाव का जनता के मिजाज का अनुभव है उनका तज्यूर्बा में समझ सकता हूं तो यह चुनाव से भी काफी उपर की अवस्ता है यह बोट देकर के छुटने व और कॉंट्रेक्ट दे ऐसा नहीं है वो मोदी से जूड़ चुके हैं और अधिक जूड़ना चाहते हैं उनको लगता है कि देश ने कई सरकारों के मोडल देखे लेकिन भाजय पाने के ऐसा मोडल दिया है जिसमें आधुनिक भारत का संकल्प भी है सपने भी है और जिसमें साफ साफ देश के सामगाने मानवी जो सतर पतर साफ से इंतजार कर रहा था जिसको लगता था कि आजाद होने के बादे सब उसे मिल जाएगा इसको मिला नहीं वो देने का कामाइद मोर्दी कर रहा है और इसलिए मुझे जो जमीनी सक्चाई है वो मेरे साथ जूड़ चुकी है और जो खास करके युवा जन्रेशन हो जिसने बुरे दिन देखे ले थे इसने उसको साथ दस साल का हुआ उसको लगता है यह यह स्पेस्ट में रिफॉर्म हो रहा है उसको लगता है यह तो बिल्कुल दुनिया के लिए हमारा सब जब वो देखता है कि हम मुबाइल फॉन इंपोर्ट करते हैं और जब वो सोचता है कि यार दुनिया में हम साकड नमर पर है मुबाइल एक्पोर्टर के रूप में तो मेरा नौजवान अपने सपनों को मेरे सफलताओं के साथ बून रहा है और बून करके वो ऐसा धागा बना रहा है जिस धागे के कारण उसको अपने भविष्ट की गारेंटी दिखती है इतना कॉन्फिदेंस आप लब्रेज हैं कॉन्फिदेंस मतलब आपको नर्वस्नेस ज़रा भी नहीं है में जीवन थपश्या की है जी मेरा पलपल मैंने खबाया हैं कि देश वांसिय। के लिए खथ अपने लिए नहीं कपाया है और मैंने इन के लिए मुझे मालूम है कि बहुत ही डिजर्विंग लोग है इनके साथ सतर साल तक न्याय हुआ है और जब उनके आशू को पूछता है उनके टॉइलेट की कोई जिन तक है कि ऑखो जो फूछता है कि कोरोना का चूल बूजने नहीं दिया धा कि बच्चेंको भूखा सोने नहीं दिया था ओ क्यों एक सर्कार थी जिसने कहा तक भंतार पढ़ें लेंगी नम दे लिसा के साहर का जिसका संकल्प है किई पूजने नहीं दूगा यह जो इमोशनल साइड है आपका 15 साल से ज्यादा वक्त गुजरात में 10 साल यहां केंद्र में एक बहुत ही कड़े प्रशासक के तौर पर आपकी इमेज जो है निकल कर आई है लेकिन हाल के दिनों में यह दिख रहा है कि आपका कोमल मन है जो रह रह कर बार आजाता है आप बहुत इमोशनल आदमी है लेकिन उसे दुनिया से चुपाता है कि अब टीवी का जमाना है तो लोगों को पता चल जाता है यह को बाद में आई हुए चीज़ नहीं होती है जन्म जाप होती है और वो शायद मेरी स्ट्रेंध भी है दुनिया के मोदी आपका बच्चा है आपने इसको बना बना है आपने इसको पाल करके बड़ा बना है कुछ कमी रहे गई मैं ठीक करूंगा अच्छा होगा तो आगे बढ़ा होगा मैंने दो परस्नालिटीज आपकी बताई एक तो बेहद इमोशनल एक कड़ा प्रशासत लेकिन आपक कि कोई राजनितिक साथी साथ नहीं होते हैं आप किसी का साथ पसंद नहीं करते वो कहते हैं यह आदमी क्या समझेगा परिवार इसका तो परिवार ही नहीं है कि अग्या पूछना चाहिए आप देश के लिए निकले हो परिवार की बहुर कब निकलोगे यह सबाव उनको पूछना चाहिए अब कॉंगरेस पार्टी का पूरा केंपेंड है फैमिली केंपेंड बन गया है बाकी सारे दल इंडिये एलाइंस के हैं आप तमिल नाडू द देखिए परिवार केंपेंड कर रहा था आप आंदर देखिए परिवार केंपेंड कर रहा था अब तेलु को तेलन गणा देखिए परिवार केंपेंड आप उत्तर प्रदेश देखिए दो परिवार केंपेंड कर रहा है जमकेश्विर देखिए दो परिवार केंपेंड क सवाल मिडिया के उनकों होने चाहिए कि क्या हुआ कि इतने साल के बाद भी अब परिवार से निकल जो नहीं पाते हो कि मैं परिवार से जुड़ा नहीं हूँ यह गर्म होना चाहिए कि लोग तंत्र की सबसे उंची अमानत है कि जो इंसान अपने परिवार के लिए नहीं जीता है जो इंसान देश को अपना परिवार मानता है मेरा भारत मेरा परिवार उसके लिए जीता है अब ये question mark लग जाए तब मुझे होता है कि क्या इरादे होंगे आपको तकलीफ होती है इस बात को लेकर कि यह ideological war कम है वैचारिक जो लड़ाई है वो कम है आपसे नफरत ज्यादा है मतला अगर यह मोदी ने किया है तो तो पक्का कुछ गड़बड़े इसकी इसमें कुछ खराब कठिना यह है कि जब इनसान तर्क के आधार पर तथ्य के आधार पर और जमीनी हकीकों तो क्या अधार पर है पूरी प्रकार से निराश हो चुका हो तो हाथ नहीं लगता है तो वो टेबल पर शारता रहता है चिलनाता रहता है अनापसना बुलता रहता है अब मेरे सामने दो रस्ते हैं कि जो हो अल्ला हो रहा है मैं अपना ध्यान उसमें केंद्रित करो कि मैं जिस संकल्प को लेकर के चला हूं मैं अपने आपको वहां समर्पित कर दिया है और मैं योगा का इंसान हूं कि मैं अपने आपको निर्विकल्प निराकार संकल्प के साथ जड़ा हूआ है चला जा रहा हूं मुझे आपको यह ऐसास नहीं मतलब आपको आपको सच में तकलीफ नहीं होती है वाहिद ऐसे शक्स हैं पुलिटिकली जिसको इतना कोशा गया है और यह अतिश्योक्ति नहीं है जब मैं आपसे कह रही है मतलब आप किसी भी किसी भी पर्सनालिटी को सोचिए तो उसको उसको विपक्ष की तरफ से ऐसे नहीं कोशा गया जैसे आपको कोशा गया है हमारे सास्त्रों में कहा है कि निंदक निर राखिये और मैं यह स सब्सक्राइब करते हैं तो उन्होंने शोचा कि राजमी को गालिया दे दे करके हम इस पूरी एक इंस्टिटूट को और पूरी एक विचार प्रभा को है तबहा कर देंगे यह भूल गे कि उन्होंने ऐसा करके मुझे बहुत बढ़ा बढ़ा दिया और मुझे कौन जानता कि गालियों देने के कारण और इसलिए मैं आपको अश्रुए मैं गुजरात में पब्लिक मिटिंग करता था तो मैं पूछता था को काले जंडे वाला आया है कि नहीं आया है तो फिर वो मेरे सामदे मैं दो चार काले जंडे वाले लाई ये तभी तो करक्वार में आएगा मोदी जी ने इतना बड़ा कारकम किया मैंना का एक लाइन नी चंपेगी दो चार काले जंडे वाले रखो भाही क्योंकि मेरा पॉजिटिव प्रतार संपह भी नहीं है तो मैंना कोई नेगेटिव वाला आ जाएगा तो कम सब्सक्राइग कि मैं मोदी उस गाउं में वो कार सब्सक्राइग करें तो मैं इन चीजों से निकला हूँ मैंने इसका आनंद लिया है हम एक कारिक्रम कर रहे हैं मोदी जी न्यूजेटीन इंडिया का वो कारिक्रम है मोदी वतन मुसल्मान हम ज्यादा तर उन जगों पर जाते हैं जहां पर मुस्लिम मतदाता भाई संख्या में है पहले आलम अलग था और आज की तारीक में मैं आपको पूरी गंभीरता से और संजीदगी से कह सकते हूं कि ऐसे ऐसे मुसल्मान आगे आते हैं जो आपके लिए जान दे सकते हैं और एक उनका वाक्य है ना दूरी है ना खाई है मोदी हमारा भाई है बढ़ा जोड़ शोड़ से ऐसे करते हुए नजर आता है बावजूद उसके आप उस धार्णा को तोड़ने में क्या नाकामियाब रहे हैं कि मोदी मुसल्मानों का नहीं है पहली बात यह है कि यह मुद्दा मुसल्मान का नहीं है इंडिविजियल मुसल्मान कितना ही मोदी के साथ होगा लेकिन एक निश्चीत विचार प्रवाह है जो उनको अधेश करता है कि आप यह करो या पो करो उसके अधार पर निर्णे करते हैं जहां तक मोदी का सबाव है तो मेरे अगल वगिर में सारे मुसलिम परिवार तो हमारे घर में इद भी मनती थी हमारे घर में और वितिवार होते थे कुछ Tabii घर में मेरे घर में ए ऐद´ के धिन खाना नहीं पड़ता है कि इद मेरे मुसलिम परिवारों से मेरे हां और घर महीं है पर यह आनि ऐने पांस कर्म के वाद ूच India जब महरम निकलता था तो हमारा कंपल सरी होता था कि उससे नीचे से निकलो जैसे परिक्रमा करते हैं ना मंदिरों ताजिये के नीचे से निकलो हमें सिखाया जाता था तो मैं उस दुनिया से पला बढ़ा हूँ आज मेरे बहुत सारे दोस्ते प्राहिए दूसरा दोजार दो के बाद मेरी इच्छ भी बहुत खराब हो खराब कर दी गई गोद्रा के बाद मैंने सोचा वही जना रियालिटी जानी चाहिए तो मैंने हमारे एक प्रीस कारेकरताओं का युवाओं का एक ट्रेनी केंप किया हमको सर्वे करना सिखाया है सर्वे मतलब रच आंकडवाला sonven बात टेत कैसे करनी आतले निल invited से निकाल रच करके लिगा है कि वह मानिक चौग में š रामको लूग खाना करें गावनों ने पीवानों घो जो बिजनेश सारे आपारी है और खरीदार सारे नंदू है अन्दो ए और वो इतनी भीड होती जी पैदल निये चल सुके शायकल को तो लेकर जाना के इनपसीरल गया संव.. अब दिवाली में बड़ी भाह होती है आप अंदर गए दो गंडे से निकल नहीं सकते हैं और हर प्रकार की चीज बुच्ती है और मैंने का मुझे उसी मार्केट में सर्वे करना है तो मैं लड़कों को बेगा और मैं डेली रिपोर्ट लेता था वो गए पूछते थे कि अब अब तक अब बताएगे जिवाली कैसी है एक अधिया दिवाली बड़की बात तरहां मैं अभी अब से पूछने वाली थी वह दो की बात करा अच्छा दिवाली बहुत अच्छी है कि उसको जरत चूबने के लिए और मोधी बढ़ा यार ने मोधी का नम बतलो एक बच्चा होता था, था उनका पूली सकी मा सुनेगे ना मृझे राक तो खानना नहीं देगी ले क्यों अरे बोली मोदी नहीं आया था तब तक बोले उसकी मा इतनी खूश रहा है कि मे अधिए सब पूस का जीवन बनता है तो मोले मोधी के खिलाब मेरे अगर में बढ़ बोल्य और करीब करीब नबे परसंट दुकान वालों का तरक अलग अलग होंगे यही जवाब था दूसरा कि मुझे कुछ महला एक बन में मुस्लिम मैं तो बड़ी बधाई दे रही तो कि अपेक्शन लेकर क्या है तो वो जुहापुरा की थे और जुहापुरा वो है जहां करीब तिन चानलाग मुसल्मान का घेटो जा तो बोले हम वहां साइए तकलीफ है क्या कोई पुलिस्वारा को सरकार कोज्शे को ने बिसे हठाक नहीं दόनर कमले कि हैं तो यह ऊफनी करननी कोई कॉस tietड़ के चुंधा ऐसर बताई कर आक को बोले आपने ibaली का काम अढम बहुत आटे की है कि मैं बोहुता बस्ते मताट जो perspectives किलम्हंट के वर तोटेना कर शिला से और वहां कोई सट क् बोले नई साभ, आपका ऐक बमनतरी है, हमारी है हर मौलय में बिजली मंतरी है और बोले बिजली दे divi करके हमसे पेमेंट लेते थे ते चैबल उनके थे बोले शरकार की बिजली चोरी करके हमको बेचते तर हमारे पैसे बहुत जाते थे पूले अभी रेगुलर बिजली मिल रही है को इसलिए हम आये हैं पहले मेरे पर अख़वारों में मोधी ने वहां पर जुल्म कर दिया सारे केबल कार दिये अक्षुली मैंने उनका भड़ा किया तो ऐसा मेरे जीवन में सेंकड़ों घटना है लेकिन मैं इसका मार्केटिंग नहीं करता हूं क्यों मेरा पहले से मंत्र रहा है सबका साथ सफालिकास के लिए काम नहीं करता हूं और जो गलत है वो समय गलत कहके रहूंगा सेच पर आपने मुसल्मानों का जब जिक्र किया तो घुस पैठिया ज्यादा बच्चा पैदा करने वाला इसकी क्या जरूत आन हमारी और यहां गड़ी परिवारों में भी यहाल है जी उनके बच्चा पढ़ा नहीं पा रहे हैं किछी भी समाज के हो गड़ी जहां है वहां बच्चे भी ज्यादा है तो आप कहरे मुसल्मान अलग था ज्यादा बच्चा पैदा करने वाला अलग था आपको उनके वोट की जाहत है। इस बात की गवा तो मैं भी हूँ मुसल्मान ये बात कहते हैं और ये मानते हैं कि उनके घर पे सडक आई है बिजली आई है उनके घर पे सिलेंडर आया है शकीला और शकुंतला में किसी तरह का कोई अंतर नहीं है। और ये रहा आपका नव गात कैसे लगता है ये बदलाव नहीं पहली बात है क्या है चैसे लगता है ये ये बदलाव नहीं के बात जो लुद कर दिखार ये उसमें अचम्गार्ण व मुजें शृट को बहुत बड़ी मात्रा में लोग यहां आते हैं तो वह पुरान और इसको जोड करके देखते हैं और मैंने इस पुराजनी परमपराव को भी बचा के रखा है और मैंने इसको आधिनित रूप भी दिया है विरासत भी और लगातर गंगा को नमढ यहां क्यों आते नमो कि नमोगंगा है बहुत खूब अच्छा यह बताईए जो मेरे दो क्विक आखरी सवाल है पहला तो यह कहा जाता है कि 400 अगर मोदी ले आएगा तो फिर विपक्ष क्या करेगा विपक्ष एक मजबूत स्थिती में होगा तभी तो लोक्तंत्र चल पाएगा आप क्यों चाहते हैं कि सब आप ही के पास आजाए मैं चाहता हूं कि विपक्ष मजबूत बने हैं मैं इसके लिए महनत कर रहा हूं लेकिन मजबूती का मटलब यह नहीं हां उस नचलने दे पुर्दंग करें अंडेमोरेटिक में काम करें भारत का दुर्भाग्य है कि पिछले 10 साथ यह लो नहीं को मतोर है कि तरह कि विपक्ष के रूप में भी फेल गए उनके खाते में विपक्ष्य काम कियाद एक काम नहीं है कि ये लोगई विपक्ष में फेल गए को सासल में कैसे सफल हो सकते हैं अब भारत में मजबूत लोकतंत्र की बहुत आवश्यकता है मजबूत विपक्षक्षता है और इसलिए शरत्व्रवाने की अच्छा सुजावद दिया है और मैं उसका स्वागत करता हूँ उन्होंने श हो जाते हैं कि उनको चिंता यह है इस चुनाव में मानने विपक्स नंभव नहीं होगा इतने सीटे भी नहीं आएगी कोई जैकर नाइज ऑपोजिशन बने और इसलिए को अगर मर्जर कर देंगे तो नंबर थोड़ा हो जाएगा हम मानने विपक्स बनेंगे दूसरा आपको पास्रे होगा मैंने कानून में परिवर्टन किया हमारे बहुत से योजना एसी है इस्टे जिसमें लीडर ऑफोजशन बैठ सकता है और बड़े महत् дов नेंगे होते तो मैंने कानून देया कि खोंसर iki मैंने इंग्णी स्थन हैंनिक कि 2014-2019 को बद सीट हैं एक बीढका मुझे पता है वक की कमी है लेकिन पिछली बार जब मैंने आपका इंटरव्यू लिया था और बहुत से लोग हैं जिन्हों ने इस सवाल पर बहुत खिलिया उड़ाई थी लेकिन वो सवाल मैंने इसलिए पूचा था कि खेत में गर्णा कात्रे एक उरत ने मुझे से ये कहा था और आज फिर मैं वो सवाल आपसे पूछूंगी पांच साल पहले मैंने आपसे कहा था थकते क्यों नहीं हैं आज 5 साल 20 जाने के बाद आप ज्यादा एनर्जेटिक मुझे लग रहे हैं, ज्यादा आपने रहलिया की है, ज्यादा आप काम कर रहे हैं, आप वाकी ठकते क्यों नहीं हैं? पहले जब तक मा जिन्दा थी, मुझे लगता था कि साइट बायोलोजिकली मुझे जन्म दिया गया है, मा के जाने के बाद इन सारे अनुफ़ों को मैं जोड़ करके देखता हूँ, तो मैं कन्विन्स हो चुका हूँ, गलत हो सकता हूँ जालो, अलेपकेस लोग तो मेरे दज ये उर्जा बायोलोजिकल सरीर से नहीं मिली है, ये उर्जा इश्वर ने मुझे से कुछ काम लेना है, इसलिए मुझे विधा भी दी है, इसलिए मुझे सामर्थ भी दिया है, इसलिए मुझे नेक दिली भी दिये है, और प्रेरना भी वही दे रहा है, पुर्शात करने का सामर्थ भी दे रहा है और मैं कुछ नहीं हूँ एक इंस्टूमेंट हूँ जो इश्वर ने मेरे रूप में मुझे मुझे लिए ना ताहिक किया है और इसलिए मैं जब भी कुछ करता हूँ तो मैं मानता हूँ शायद इश्वर मुझे करवाना चाहता है क किन्ता छोड़ों कि मैं सिर्फ इस्वर को सबर्पित हूं दूसरा लेकिन उस इस्वर को मैं देख नहीं सकता हूं तो मैं भी एक पुजारी हो मैं भक्त हूं तो मैंने 140 करोर देश्वाशियों को इस वर का रूप मान करके चलता है वही मेरे बगवार कि आप भगवान के बीच में हैं और भगवान आपके साथ है मा आप में समाई हुई है आपको खूब सारी शुब कामना है और चार जून को फिर हो सकते आपसे मुलाकातों क्या रखेगा धनुआ जी थांक्यों